पीछा ने छोड़ूंगा जब तक कौम का पैसा ने ये वापस करेंगे ऐमन मंजूर टैट टेवी पाकिस्तान अपने हाथ मेरा है में आपको सस्पेट करता फर्रुक सिद्धी की टैट टीवी पाकिस्तान अस्तो शाम राना टैट टी वी पाकिस्तान फदिर्यादम मुठलब जी आ गया लेके आएंगे टारीकिय अदम है तुमा अर्यम साहबा कहती है मेरे पास टेपे हैं मुझे लगता है अब जेनी तोर पे बिलकुल मख्लूज हो चुके पे रुसकारी में इसाफा होगा अमझत बलूच टेक टीवी पाकिस्तान कौकप फारूची टेक टीवी पाकिस्तान असलाम उलेकुल नास्टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो के साथ मैं हूं रुकसार शेहजा सबसे पहले शामिल करते हैं नियू सेटलाइंस साफिर मौसन बे के नजायस असला रखने के मकदमे में जमानत मन्जूर मौसन बे के वकील ने कहा मकदमे में लगी टफा काबल जमानत जर्म है मौसन बे को 30,000 रुपे के मचल के जमा कराने का हुकम गुजिरावाला में पुलिस हिलकार की फारिंग से रक्षा सवार खातून जाम बहाक अकबर पोस्ट के थानेदार की नाकपर रक्षा ना रोकने पर फारिंग शादी वाले घर में सफे मातम बिच गई पाकिस्तान आएंदा माई पासपोर्ट जारी करने वाले मुमालिक की सिफ में खड़ा होगा विफा के वज़र दाखला शेख रशीद ने कहा सिंध में तेरा नए पासपोर्ट दफातिर काइम किये जाएंगे नादरा के अठाई शिनाखती कार्ड स्टेशन्स भी काइम किये जा रहे हैं बेबी बिलावल तो कराची के अलाकों के नामों से भी वाकित नहीं अली जेदी का कहना है कि जुल्फकार अली भुटो से लेकर लियारी गैंग बार तक पीपी की दहशतगर्दी की कहानिया मौजूद हैं पीपस पार्टी सबसे पहले सियासत में दहशतगर्दी को लेकर आई वजिराजम इमरान खान रूस का दोरा मुकमल करके वतन वापस पहुँच गए वजिराजम ने कहा दो तरफा तालुकात को मस्तक्बिल में मजीद वसदी जाएगी गैस पाइपलाइन प्रॉजेक्ट मुल्क की मौशी तरकी के लिए फ्लैक्शिप मलसुबा करार पाक्साइन से पाइप खाना कीफ से दूसरी शेहर मुंतकिल यूकरेण में फ़से पाक्सानी तल्बा को वज़ी तोर पर टरनुब पर शेहर पहुँचने की हिदायत कर दी गई पाकक्साइन सफीर ने कहा यूकरेण में तमाम पाक्सानी महफूस है Headlines आपने जानी और अब खबरे तफसील के साथ जार दिन रखे इनको आक्टिव नाच्रली एक डोस से लहतर इम्यूनिटी एक डोस से सब फिट रहें आपने लाँ नाच्रली Greenish Natural Health, Healthy Living for the Whole Family Greenish Hand Sanitizer, ना Oily, ना Sticky, ना बदबू और मुकमल Absorption और हाथ नर्म, मुलाइम और साथ आज ही अपनी करीबी फर्मसी से खरीदें या हमारी वेबसाइट वो ओर्टर करें www.greenish.com District Session Court Islamabad में मौसन बेग की दरखास जमानत पर समात की गई अदालत ने सहाफी मौसन बेग की नाजाइस असलाह रखने के मुकदमे में जमानत मनसूर कर ली मजीद चांते हैं इस रिपोर्ट में जुडिशन मेजिस्ट्रेट वाकार हुसेन गोंदर ने डिस्ट्रिक सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में मौसन बेग की दरखواस्ते जमानत पर समात की वकीले सफाई ने अदालत में बताया कि मौसन बेग के खिलाफ ठाना मारगला ने नाजाइस असलफ़ा रखने का मुकदमा दर्श किया है وکیل نے عدالت سے استعداد کی کہ مقدمے میں لگی دفعہ قابل زمانت جرم ہیں لہٰذا محسن بیگ کی زمانت منظور کی جائے اس پر عدالت نے محسن بیگ کی درخواست زمانت منظور کر لی اور محسن بیگ کو 30,000 روپے کے مچھل کے جمع کرانے کا حکم دے دیا واضح رہے کہ اسلام آباد میں محسن بیگ کو وفاقی تحقیقاتی ادарہ نے گرفتار کیا تھا इस मौके पर होने वाली फाइरिंग से एफ आईये का एक एहलकार जखमी भी हो गया था पैट्रोलिंग पुलिस के एहलकार के रिक्ष़ पर फाइरिंग से शादी में शिरकत के लिए जाने वाली खातून सर में गोली लगने से जाम भाख हो गई मजीद जानते हैं इस डिपोर्ट में लिक्षा ना रुकने पर फाइरिंग कर दी फाइरिंग के नतीजे में गोली तन्जीला के सर में जा लगी और वो मौके पर ही दम तोड़ गई सदर पुलिस ने एहलकार को गिरिफतार कर लिया है जिसने इकरारे जर्म कर लिया मगतूला के खावन ने पुलिस मौकफ की तरदीद करते वे कहा कि उन्हें किसी ने नहीं रुका था पुलिस ने वाके का मुकदमा दर्च कर लिया जबके वजीर आला पंजाप ने वाके का नोटिस लेते वे पौरी कारवाई की हिदायत कर दी वजीर आजम अमरान खान पाकिस्तान की सिक्योर्टी दस्तावीज इलेक्ट्रानिक पासपोर्ट के इजरा का तारीखी आगास करेंगे जिसे कौमी दस्तावीज का दर्चा हासिल होगा मजी तफसिला इस डिपोर्ट में वजीर आजम रिम्नान खान रूस के तारीख साथ दोरे के बाद पाकिस्तान की सिक्योर्टी दस्तावेश एलेक्ट्रानिक पास्पोर्ट के अज्रा का तारीखी आगास करेंगे जिसे قومी दस्तावेश का दर्जाव हासिल होगा विफाकी वजीर दाखना शेख रशीद एहमद ने कहा कि वजीर आजम रिम्नान खान पाकिस्तान के आवाम को सहूलत पराहम करने के लिए ए-पास्पोर्ट सर्विस का आगास करेंगे इसके साथ पाकिस्तान का कावमी अधारा नादरा और डायरेक्ट जर्नल इमिग्रेशन एंड पास्पोर्ट सुद्ने अजीज पाकिस्तान को इस चुबे में इंडिया पर सक्कत मिल जाएगी वजीर दाखना शेख रशीद ने कहा कि सिन में 13 नए पास्पोर्ट दफातिर कायम किये जाएंगे जबके मुल्क भर में नादरा के 28 चनाथी कार्ड इस्टेशन भी कायम किये जा रहे है मजीद खबरे भी बिलिटन का हिस्सा होंगी मगर इस प्रेक के बाद के लिए प्रीनिश नाच्ट रह एक टाप दे इन हे दिन भर की एनरजी और पूरा दिन रखे इनको आक्टिव नाच्र ली एक दोस से लहतर इम्यूनिटी एक दोस से सब फिट रहे अल दे लॉग नाच्र ली मजीद मालूमात के लिए विजिट करें अपनी खरीबी फार्मसी या हमारी वेबसाइट www.greenish.com Greenish hand sanitizer ना oily ना sticky ना बद्बू और मुकमल absorption और हाथ नर्म, मुलाइम और साफ आज ही अपनी खरीबी फार्मसी से खरीदें या हमारी वेबसाइट पो order करें www.greenish.com विफाकी वजीर बराए बहरी उमूर अली जैदी का कहना था कि पागसान पीपल्स पार्टी पीटी आई के सिंध बचाव मार्च से खौफ सदा है और ओच्छे हटकंडो से मार्च रोकना चाहती है मगर हम डरने वाले नहीं और ना ही मार्च रुकेगा मजीद चानते हैं इस रिपोर्ट में विफाकी वजीर बराए बहरी उमूर अली जैदी का कहना है कि पीपल्स पार्टी इंतिजामी मशीनरी को इस्तेमाद करके वर्कर्स को डराने की कोशिश कर रही है सुल्फिकार अली बुटो से लेकर लियाली गैंग वार तक पीपी की दह्शत गर्दी की कहानिया मौजूद हैं पीपल्स पार्टी सबसे पहले सियासत में दह्शत गर्दी को लेकर आई कराची में पीटी आई के बैनर तले सिन बचाओ मार्च के आगास पर विफाकी वजीर बराए बहरी अमूर अली जादी का कहना था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीटी आई के सिन बचाओ मार्च से खाफ सदा है और ओचे हधकंडों से मार्च रोकना चौती है मगर हम डरने वाले नहीं और ना ये मार्च रुकेगा पीपी चेरिमन बिलावल बुटो पर तनकीद करते वे वजीर बराए बहरी अमूर ने कहा कि बेबी बिलावल तो कराची के इलाकों के नामों से भी वाकिब नहीं चेरिमन पीपस पार्टी बिलावल बुटो नहीं बलके जर्दारी है लिखने से कोई बुटो नहीं होता ये तो आज तर कराची की सड़कों पर नहीं चले है मार्च से मुतालिक अली जैदी ने बताया कि हबता 26 फरवरी को दुपहर से मार्च का आगास खुटकी के मकाम से होगा मार्च और एहतिजाज करना हमारा जम पूरी हक है तो फिर हमें क्यूं रुका जा रहा है विफाकी वजीर ने कहा कि जमेरात की रात पी टी आई के कारकुनों को पार्टी पर्चम लगाने से रुका गया पार्टी पर्चम उतारने के लिए पॉलिस क्रेंट तक ले आई उन्होंने बताया कि वाके से मुतालिक PTI के दो MPs ने पूलिस में तहरीरी दर्खास दी है अगर पर्चम उतारने हैं तो सबके उतारे जाएं अली जैदी का ये भी कहना था कि सियासत में सबसे पहले देश्चतगर्दी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लेकर आई फिकार अली भुटो से लेकर लियारी गैंग वार तक पीपी की देश्चतगर्दी का सब को इल्म है अफगानिस्तान में मुमकिना अक्तिसादी बहुरान को रोखने की जरूरत है पाकिस्तान एक मुस्तेकिम पुर अमन अफगानिस्तान के लिए आदमी वरादरी के साथ मिल कर काम करता रहेगा मज़ी तफसिलां चांते हैं इस रिपोर्ट में सदर विलादे मिर प्यूटन से मलाकात के ऐलामिये के बाद वजीर आदम ने शिंगाई तावन तन्जीम समेट मुखतले फौरम स्वर पाक रूस तावन और हम आहंगी पर भी सोर दिया वजीर आदम ने मगबुजा कश्मीर में इनसाने हकोग की संगीन खिलाफ वर्जियों का मौमला भी उठाया और कहा कि मसला कश्मीर के पूरमन हल से इलाकाई तवाजन बर करार रखने में मदद मिलेगी इमरान खान ने रूस और यूकरेन के दर्मयान ताजा तरीन सूरत इहाल पर अफसूस का इजहार करते हुए कहा कि जंग किसी के मफ़ाद में नहीं पाकिस्तान को यकीन है कि सिफारतकारी से दोनों मुलकों के फाजी तनाज़े को खतम किया जा सकता है तनाज़ाद की सूरत में तरक्की पजीर मुमालिक मौशी तोर पर ज्यादा मुतासिर होते हैं वजीर आज़म ने बढ़ती हुई आलमी शिद्दत पसंदी और इसलामोफोबिया के रुचानात पर तश्वीश का इजहार किया और बैनल मजाहिब हम आहंगी की जरूरत पर जोर दिया यूकरेन के दारल हकूमत कीव से पाकिस्तानी सिफारत खाना दूस्टे शहर टरनौपल मनतकिल कर दिया गया है पाकिस्तानी सफीर ने कहा कि यूकरेन में पाकिस्तानी सिफारत खाना टरनौपल में आज से मुकमल फाल होगा मजीद चानते हैं इस रिपोर्ट में यूक्रेन में पाकिस्तानी सिफारत खाने ने बयान जारी करते हुए बताया है कि यूक्रेन में पाकिस्तान का सिफारत खाना 25 वरवरी 2022 ट्रेनोपल में मुकमलता पर फाल है सिफारत खाने का एक फोकल परसन भी दारुल हकूमत कीफ में पाकिस्टानी तुल्बा की सहूलत के लिए दस्याप है सिफारत खाने ने बताया कि ट्रेने काम कर रही है और खार्कियों से लिए ट्रिनोपल तक टिकेट दस्याप है जिन शेहरों में जहां इस वक पब्लिक ट्रांसपोर्ट दस्याप नहीं है तमाम तुल्बा को मतला किया जाता है कि सिफारत खाने ने मुताले का एजाजाजी तारीमी मुशीर को नकल हमल का इंतिजाम करने और तिल्बा को ट्रेनोपल लाने का काम सौपा है नवीर खोकर ने कहा कि यूक्रेन से निकलने के लिए तमाम तुल्बा फौरी ट्रेनोपल पहुंचे यूक्रेन में खार्कियो से ट्रेनोपल के लिए ट्रेन सर्विस मौजूद है टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फलवक्त इतना ही मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रही हैं टैक टीवी अपने हाँ मेरा है मैं आपको सस्पेट करता है फारुक सिद्धी की टैक टीवी पाकिस्तान एफटशाम राना टैक टीवी पाकिस्तान वदियर आजल मुथल्ब की आगया लेके आएंगे टारी की अदम है तुमारीम साहबा कहती है मेरे पास टेपे हैं मुझे लगता है अब जेनी तोर पे बिल्कुल मफ्लूच हो चुक झाल